रोज़ रोज़ की वही सिंपल सी दाल खाकर बोर हो चुके हैं तो एक बार ये बहुत ही स्वादिष्ट राजस्थान की फेमस पंचमेल दाल को बनाकर देखिएगा। खाने में ये इतनी टेस्टी है कि सभी दाल को छोड़कर हफ्ते में चार दिन सिर्फ इसे ही बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो ये सुपर हेल्दी और टेस्टी पंचमेल दाल बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप चने की दाल ली है। एक चौथाई कप अरहर की दाल लेंगे, जिसे कि हम तूर दाल भी बोलते हैं। साथ में मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप मूंग की दाल और एक चौथाई कप उड़द की दाल ली है। उड़द और मूंग दाल मैंने छिलके वाली ली है। आप चाहे तो बिना छिलके वाली जो धुली हुई दाल आती है ना, वो भी ले सकते हैं। इसमें हम एक चौथाई कप मसूर दाल भी लेंगे। यहाँ पे पांचों दाल की जो मात्रा है ना, वो मैंने बराबर रखा है। आप अपने पसंद के अनुसार किसी भी दाल की मात्रा को कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें पानी डालकर अच्छे से रब करते हुए दाल को कम से कम चार से पाँच पानी से धोएंगे, ताकि इसमें जो भी डस्ट वगैरह है वो पूरी तरह से निकल जाए। देखिए पानी कितना ज़्यादा क्लाउडी हो चुका है। इस पानी को फेंक कर दाल को मैंने चार बार और धो लिया है। अब इसमें ज़रूरत के अनुसार पानी डालकर आधे घंटे के लिए दाल को ऐसे ही छोड़ देंगे, ताकि भीग कर ये थोड़ी सी नरम हो जाए और दाल को पकने में समय कम लगे। आधे घंटे में ही देखिए दाल अच्छे से फूल चुके हैं। अब इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है उसे पूरी तरह से निकाल कर दाल को पकने के लिए एक प्रेशर कुकर में डालेंगे। अब जितना हमने दाल लिया है उसका चार से पाँच गुना इसमें हम पानी डालेंगे। तो सवा कप दाल के लिए अभी फ़िलहाल मैंने इसमें पाँच कप पानी डाला है। आगे ज़रूरत होगा तो गर्म पानी डालकर दाल की कंसिस्टेंसी को हम सेट कर सकते हैं। गैस को ऑन करेंगे और बिना कुछ डाले पहले दाल को थोड़ी देर के लिए उबलने देंगे। देखिए चार से पाँच मिनट में ही दाल में अच्छा सा उबाल आने लगा है और ये जो ऊपर झाग आप देख रहे हैं ना, इसे हम निकाल देंगे। जब भी आप किसी भी तरीके की दाल बनाएं तो इस झाग को ज़रूर से निकाल दें, ये हमारे सेहत के लिए बहुत ही अनहेल्दी है। अब स्वाद के अनुसार मैंने इसमें दो छोटी चम्मच से थोड़ा कम नमक डाला है। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। एक बार मिलाकर कुकर का ढक्कन बंद करके हाई फ्लेम पर पहले इसमें एक सीटी आने तक का वेट करेंगे। देखिए एक सीटी आ चुका है। तो अब गैस की फ्लेम को एकदम लो करके घड़ी के टाइम से इसे हम सिर्फ पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे। उतने देर में ही दाल अच्छे से गल जाएगी। लो फ्लेम पर दाल को पकाते हुए मुझे यहाँ पे लगभग छः से सात मिनट हो चुके हैं। अब गैस को ऑफ करके इसमें जितना भी प्रेशर है उसे पूरी तरह से निकलने तक का वेट करेंगे। दस से पंद्रह मिनट में ही इसमें जितना भी प्रेशर था वो पूरी तरह से निकल चुका है। देखिए दाल भी एकदम बढ़िया से पककर पूरी तरह से गल चुके हैं। अब दाल को फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई को गर्म करके इसमें लगभग दो बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। साथ में मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच घी भी डाला है। आप चाहे तो इस दाल को सिर्फ तेल में या फिर चाहे तो सिर्फ घी में भी बना सकते हैं।
तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच जीरा, दो तेज पत्ता और साथ में कुछ खड़े मसाले भी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची और तीन लौंग डाला है। ध्यान रखिएगा कि खड़े मसालों को हमें जलाना बिल्कुल भी नहीं है। कुछ सेकंड में ही सभी मसाले हल्के से भुन चुके हैं। तो अब इसमें हम एक चौथाई छोटी चम्मच हींग, साथ में एक बड़े साइज़ के प्याज को बारीक काट के डाला है। प्याज के साथ ही इसमें हम एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक, साथ में चार हरी मिर्च को मैंने यहाँ पे लंबाई में काट के डाला है ताकि प्याज के साथ साथ ये सारी चीज़ें भी भुन जाए। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई पे रखेंगे और बीच बीच में चलाते हुए इसे हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का जो कलर है ना वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। देखिए प्याज के साथ साथ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च सभी चीज़ें एकदम बढ़िया से भुन चुके हैं। तो अब यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक काट के डाला है। टमाटर जल्दी गल जाए इसके लिए इसमें हम आधी छोटी चम्मच नमक भी डालेंगे। नमक हमने दाल को उबालने वक्त भी डाला है तो नमक एकदम हिसाब से ही डालिएगा। अब मीडियम टू हाई फ्लेम पर बीच बीच में चलाते हुए टमाटर को लगभग चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि टमाटर का जो कच्चा टेस्ट है वो दाल में बिल्कुल भी ना आए। देखिए टमाटर फ्राई होकर पूरी तरह से गल चुके हैं। तो अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और धीरे धीरे लगातार चलाते हुए मसालों को लगभग तीन से चार मिनट के लिए भुनेंगे। देखिए मसालों का कलर, टेक्सचर पूरी तरह से चेंज हो चुका है। भुने हुए मसालों की खुशबू भी आने लगी है। तो अब ये जो दाल को हमने उबाल कर रखा है ना वो इसमें डालेंगे। और अभी ये दाल काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी है। कंसिस्टेंसी को सेट करने के लिए इसमें हम ज़रूरत के अनुसार गर्म पानी डालेंगे। ध्यान रखिएगा कि आपको यहाँ पे गर्म पानी ही डालना है। अगर आप ठंडा पानी डालेंगे तो वैसे में दाल का जो टेस्ट है ना वो पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा। मैंने इसमें लगभग डेढ़ कप गर्म पानी डाला है। अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, साथ में आधी छोटी चम्मच रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी का जो टेस्ट है वो इस दाल में बहुत ही अच्छा आता है, तो कसूरी मेथी आप ज़रूर डालिएगा। एक बार सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पर दाल को तीन से चार मिनट के लिए और पकाएंगे। दाल को पकाते हुए मुझे यहाँ पे लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं और अब आप देखिए दाल की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। गैस को ऑफ करके ऊपर से इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आप चाहे तो इस दाल को अभी भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन इसके स्वाद को और ज़्यादा बढ़ाने के लिए ऊपर से एक और तड़का लगाएंगे। तो इसके लिए एक तड़का पैन को गर्म करके मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच घी डाला है। थोड़ी देर में ही घी पूरी तरह से मेल्ट होकर अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब इसमें हम आधी छोटी चम्मच जीरा, साथ में थोड़ा सा ये बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे।
देखिए थोड़ी देर में ही लहसुन का कलर भी चेंज होने लगा है। तो अब इसमें हम दो सूखी हुई लाल मिर्च डालकर बस इसे कुछ सेकंड के लिए भुनेंगे। अब गैस को ऑफ करके ऊपर से अदरक के लच्छे, साथ में एक बढ़िया सा कलर के लिए मैंने इसमें एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है। एक बार मिलाकर तुरंत इस तड़के को हम दाल के ऊपर डालेंगे और अब ये बहुत ही स्वादिष्ट panchmel dal बनकर पूरी तरह से तैयार है। आप इस panchmel dal को गर्मा गर्म रोटी, चावल, जीरा राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इस दाल को गर्मा गर्म बाटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बिना कोई अवन तंदूर के कढ़ाई में राजस्थानी बाटी कैसे बना सकते हैं उसकी रेसिपी पहले शेयर की हुई है। वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा, आपको वो भी बहुत पसंद आएगी। और ये दाल खाने में इतनी टेस्टी है कि बिना किसी सब्जी के रोटी, चावल, बाटी तो आप सिर्फ इसी से खा लेंगे। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और अपने चैनल shivani's kitchen को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अपने प्यारे प्यारे कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।